सीरियल मंगल लक्षमी में आया है दिल्चस्प मोड जहां एक तरफ आदित और सौमया मंदिर में जाते हैं हवन के लिए ताकि उनकी शादी में न आये कोई बाधा लेकिन उन्हें वहां मिला अशुब संके लेकिन जैसे तैसे वह वहां से भागते हैं ताकि मंगल उन्हें न देख ले आशुली सौमया ने ये पूजा रखा इस मंदिर में बिकॉस बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही है हमारी शादी में कहीं ना कहीं सौमया भी मंगल के तरह बनती जा रही है यासी हम पूजा शुरू करते हैं और यागने के लिए तयार होते हैं आँग जल रही होती है तब ही एक बंदा आखर वहां गिर जाता है और इसके हात में जो मठका रहता है वह आँग में गिर जाता है और आग बुच जाता है इन पंडिजी कहते हैं कि यह बड़ बड़ और कि मंगल मुझे देखेगी या नहीं देखेगी बड़ किसी तरह बच कर मैं वहां से निकलने भाग कर निकलने की कोशिश कर रहा हूँ हाँ मतलब अफकर स्वामया तो शादी करना चाहती है मुझसे पर बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ रहे हैं हमारी शादी के बीच तो वो उस दोश को हटाने के लिए उसने यह हवन रखा है बड़ यहां मातारानी यही चाहती है कि यह शादी ना हो विकरस मातारानी का शायद आशरवाद मंगल के साथ है और तभी इसलिए पानी गिर जाता है उस हवन में और यह पूजा नहीं हो पाती अभी तो बहुत मेजर ट्विस्ट आने वाला है और शायद मंगल को पता चल जाएगा सौमया और अधित के बारे में और उसके बाद तो हमारा ड्रामा और हमारा शो शुरू होगा अभी तो बस चुरुआत है ड्रामा की वहीं दूसरी तरफ कहानी में आता है ट्विस्ट जब आदित सौमया के लिए लेकर आता है डायमंड रिंग लेकिन एक्सिडेंटली वो रिंग मंगल के बच्चों के हाथ लग जाता है और फिर क्या हुआ आप खुद देखिए वही यहां आदित खुद को फंसा देख कर बोलता है जूट की वो ये रिंग मंगल के लिए लाया है क्योंकि वो उसे शादी में कुछ नहीं दे पाया ये सुनकर आदित की मा और बच्चे होते हैं बेहत खुश वेल अब सीरियल में आए इस ट्विस्ट के बाद कहानी में आएगा कौन सा नया मोर ये देखना दिलचस्थ होगा